अस्सलाम वालेकुम। अच्छा, टॉपिक का नाम है बोन। बहुत आसान और सिंपल सा टॉपिक है और मैट्रिक क्लास का है। जो बोन है ना, बेसिकली हार्ड कनेक्टिव टिश्यूज़ है। मतलब कि बोन की सबसे बड़ी पहचान ये कनेक्टिव टिश्यूज़ तो हैं, कार्टिलेज भी कनेक्टिव टिश्यूज था, मगर ये हार्ड कनेक्टिव टिश्यूज़ का नाम दिया जाता है, they are called bone है। तो ये बेटा बोन किससे ज़्यादा हार्ड है, उसका नाम क्या है बेटा, वो कार्टिलेज है। इसका सबसे बड़ा रोल ये होता है कि मूवमेंट करने में एनिमल्स को मदद देती है बोन। ये सपोर्ट देती है बॉडी पार्ट्स को, ये स्टोर करती है मिनरल्स को, और बोन का सबसे बड़ा काम ये आरबीसी सेल और डब्ल्यूबीसी सेल को प्रोड्यूस करती है। यह आपके सामने बोन है, ये इसकी आउटर लेयर है, ये इसकी इनर लेयर है। आउटर लेयर को कहते हैं compact bone, इनर लेयर को कहते हैं spongy bone. ये देख सकते हैं, hard outer layer of bone is called compact bone, soft inner layer of bone is called spongy bone. जो बाहर वाली लेयर हार्ड, ये not a porous, इसमें कोई भी पोर्स नहीं होते, सुराख नहीं होते, मगर अंदर वाली साइड पे ये पोरस होते हैं, इसमें सुराख मौजूद होते हैं। बाहर वाली साइड जो हार्ड है, इसमें लैक ऑफ ब्लड वेसल, या ब्लड वेसल नज़र नहीं आती। जो अंदर वाली सॉफ्ट है, यहाँ पे आपको ब्लड वेसल नज़र आती है। जो अंदर वाली नहीं बाहर वाली है, इसके पास कोई bone marrow नहीं होता। ये देख सकते हैं जहाँ पे bone marrow मौजूद होता है वो spongy bone है, तो कंटेन्स ऑफ bone marrow ये आपको नजर आता है बड़ा कहाँ पर, spongy bone के अंदर। ये बेटा मैंने बना दिया इस पूरे बोन का मैट्रिक्स, और इस खाली जगह में आपको क्या क्या नजर आता है। ये बड़ा सेल्स है और इन सेल्स का नाम है ओस्टियोसाइट्स। सेल को याद रखिएगा, बोन को बनाने वाले जो सेल्स होते हैं they are called osteocyte, मतलब mature bone cells are called osteocytes. इस मैट्रिक्स के अंदर क्या क्या होता है, collagen fibers होते हैं, फॉस्फेट होता है, कैल्शियम होता है। तीन चीज़ें मैंने बताई, collagen fibers हैं, फॉस्फेट है, कैल्शियम है, ये आपको इसके मैट्रिक्स में नज़र आते हैं। मगर सबसे इंपॉर्टेंट बात, इसके अंदर जो सेल्स हैं जो बोन को बनाते हैं, they are called osteocytes हैं। ये आसान और सिंपल सा टॉपिक था, आपने एज it is he paper में लिखना होता है। मैट्रिक का पहला चैप्टर, दूसरा चैप्टर अपलोडेड हो चुका है, ये चौथा चैप्टर है। इसी तरह मैंने तीसरा चैप्टर अपलोड करना था मगर टाइम नहीं मिल पा रहा, इसलिए ये चौथा चैप्टर जो छोटा चैप्टर है मैंने इसको स्टार्ट कर दिया। इंशाल्लाह आगे वन बाय वन करके सारे लेक्चर्स अपलोड होते जाएंगे। ओके बेटा, जज़ाकल्लाह।